तो cryptography सिंपल आप फिर से समझिए यहाँ पे। Cryptography का मतलब हो जाता है जब हम नेटवर्क में कोई सूचना भेजते हैं तो नेटवर्क के माध्यम से भेजे जाने के कारण उसे जो है कोई अन्य व्यक्ति ना पढ़ पाए, इस कारण उस टेक्स्ट को हम जो है एक ऐसे टेक्स्ट में कन्वर्ट करते हैं जो किसी को समझ में ना आए, उसे बोल देते हैं कोडिंग वाला टेक्स्ट। और कोडिंग वाले टेक्स्ट को बोला जाता है cryptography में साइफर टेक्स्ट। साइफर टेक्स्ट में जब बदला जाता है तो उस प्रोसेस को बोल देते हैं Encryption. उसके लिए एक की यूज़ की जाती है जिसे हम बोल देते हैं Encryption की। और यहाँ पे हमको जो साइफर टेक्स्ट है जब रिसीवर तक जाता है तो उसे डिक्रिप्ट करना पड़ता है, यानी कि डिकोड करना पड़ता है। इसके लिए भी एक की की ज़रूरत पड़ती है जो रिसीवर के पास होती है। तो यहाँ दो प्रकार की प्रोसेस है, एक तो सेम की की ज़रूरत पड़ती है और एक डिफरेंट की की ज़रूरत पड़ती है। तो दोनों ही की के बारे में हम आगे बात करेंगे। तो यहाँ कोडिंग में बदलने की प्रोसेस को क्या बोल देते हैं, cryptography. और फिर से रीडिंग के समय उसको क्या किया जाता है, डिक्रिप्ट किया जाता है। दो प्रकार की प्रोसेस होती है cryptography में, सिमेट्रिक Encryption और एक होता है असिमेट्रिक। सिमेट्रिक में आप देखिए Encryption के लिए सीक्रेट की यूज़ की जा रही है और उसी सेम की को सीक्रेट की के द्वारा डिक्रिप्ट किया जा रहा है, यानी कि प्लेन टेक्स्ट को पहले बदला जा रहा है साइफर टेक्स्ट में Encryption के माध्यम से, सीक्रेट की के माध्यम से, और जब उसको पढ़ना हो तो डिक्रिप्ट किया जाता है उसी सेम की के माध्यम से रिसीवर के द्वारा, और प्लेन टेक्स्ट में बदलकर उसे पढ़ लिया जाता है। ये कहलाता है सिमेट्रिक की, मतलब सिमेट्रिक मतलब सेम की। और असिमेट्रिक में आपको डिफरेंट की देखने मिलेगा, मतलब एक पब्लिक की होती है जिसके माध्यम से एनक्रिप्ट कर दिया जाता है और एक सीक्रेट की होती है रिसीवर के साइड में जिसे डिक्रिप्ट किया जाता है। तब कहीं जाकर इस कोडिंग टेक्स्ट को यानी साइफर टेक्स्ट को प्लेन टेक्स्ट में बदल पाता है। तो ये हो जाता हमारा असिमेट्रिक और सिमेट्रिक की जो cryptography है। और cryptography क्या होती है I hope आपको समझ में आया होगा। और डिटेल वीडियो के लिए आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।